बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे, बोलो श्री सतगुरु महाराज। प्राणाधार आत्मसंबंधी सुंदर साथ जी, कल की चर्चा में हमने श्रवण किया कि किस तरह से श्री देवचंद्र जी के अंतर्ध्यान के पश्चात सब सुंदर साथ की जागनी की सेवा का बीड़ा आंतरिक रूप से मिहिर राज जी ने अपने ऊपर लिया। कैसे उन्होंने सुंदर साथ की सेवा करनी चाहिए, किस तरह से बिहारी जी की शिकायत के कारण उन्हें एक वर्ष तक नज़रबंद में रहना पड़ा, वहाँ किस तरह से युगल स्वरूप उनके हृदय में विराजमान हुए, किस तरह से वाणी का अवतरण हुआ, बिहारी जी के पास वाणी लाए जाने पर उन्होंने कैसा उत्तर दिया, और फिर वहाँ से जब श्री जी जूनागढ़ पहुँचे तो जूनागढ़ में हरिजी व्यास के साथ किस प्रकार की घटना हुई कि कैसे हरिजी व्यास ने ये दावा किया था कि जिसको मैंने हाँ कहा उसको ना कहने वाला और जिसको ना कहा था उसको हाँ कहने वाला कोई नहीं हुआ। तो अब उसको प्रबोधित करने के लिए श्री जी ने कांजी भाई को सेवा दी थी कि इनको स्वस्थ करना है। कांजी भाई की सेवा से वे प्रसन्न भी हुए और फिर जब कोई इच्छा, कोई बख्शिश देनी चाहिए तो कांजी भाई ने कहा कि मेरे यहाँ एक साधु हैं, आप उनसे बात कर लीजिए। तो अंतिम चौपाई कल जो हमने पढ़ी उसमें हरिजी व्यास ने क्या कहा था? श्याबास कान जी तुमको, क्या तुम मांग्या मुझसे, एक ते राजी किया सेवा मिने, फेर चर्चा सुनावने के, फिर चर्चा सुनावने के, बुलाओ साधवे कहाँ है। Pranam Ji. अब हरिजी व्यास ने कहा कि कांजी भाई, आपको शाबाशी है, मेरे तरफ से धन्यवाद है कि एक तो आपने मुझे सेवा से भी राजी किया और दूसरा जिस काम को मैं बड़ी प्रसन्नता के साथ किया करता हूँ कथा सुनाने का, ज्ञान चर्चा सुनाने का, वही काम करने के लिए आप कह रहे हो। अब आप बुलाओ कि वे साधु कहाँ पर हैं, मैं उन्हें चर्चा सुनाऊंगा। आपकी इस इच्छा से मैं बहुत ही प्रसन्न हुआ हूँ। तब कांजी भाई श्री जी साहब को लेकर गए, उन्होंने दोनों का मिलाप कराया। पहले तो एक सामान्य शिष्टाचार के नाते बातचीत हुई, हाल खबर पूछी एक दूसरे की, और उसके बाद उन्होंने कहा, भले साध तुम आए, मैं चर्चा सुनाऊं तुमको, जो चर्चा कहो सो करूं, तुम्हें राजी करूं तिनसों। हरजी व्यास ने कहा श्री जी को कि महात्मा जी, आपने अच्छा किया यहाँ आकर के, मैं आपको जिस विषय में आप सुनना चाहते हैं उस विषय में चर्चा सुनाऊंगा। इस तरह रहने के लिए जगह भी दी, अपने ही बाग में ठहरने की जगह दी और साथ में भागवत के वचनों से चर्चा होने लगी। शुरुआत से लेकर के उन्होंने भागवत सुनाई और भागवत चर्चा सुनते सुनते दो महीने का समय व्यतीत हो जाता है। सुनने वाला भी मग्न होकर सुन रहा है, सुनाने वाला भी मग्न होकर सुना रहा है, और सुनाते सुनाते एक दिन ऐसा प्रसंग आता है कि उसमें ना वर्णन आता है, एक हीरे का मंदिर ताको बड़ो विस्तार, चौरासी लाख योजन ताको करो विचार। कहा जाता है कि युधिष्ठिर के राज्य में जब युधिष्ठिर राजा बने थे तो वहाँ एक ब्राह्मण आकर के युधिष्ठिर के लिए युधिष्ठिर को गालियाँ देने लगा, डांटने लगा, फटकारने लगा। अब भाइयों ने जब सुना, बाहर आए, बाहर आकर के पूछा कि आप ऐसा क्यों कह रहे हैं, आप ऐसा क्या कर रहे हैं? तो ब्राह्मण कहते हैं कि मेरे पुत्र पैदा होते ही मर रहे हैं और शास्त्रों में लिखा है कि जिस राज्य का राजा अधर्मी होता है वहीं पर अकाल मृत्यु होती है। यदि मेरे बच्चों की अकाल मृत्यु हो रही है तो इसका तात्पर्य यह है कि राजा अधर्मी है और राजा तो युधिष्ठिर ही है। अब अर्जुन ये नहीं चाहते थे कि कोई भी युधिष्ठिर को इस तरह से कहे। अर्जुन ने कहा कि मैं, आप चिंता मत कीजिए, अगले होने वाले बेटे की रक्षा मैं स्वयं करूंगा। अब मृत्यु से कोई भला कैसे बचा सकता है? अर्जुन एक अवस्था में जाकर के स्वयं को भी नहीं बचा पाए। इस ब्रह्मांड में जो पैदा हुआ है उसका नाश होना तो निश्चित ही है।
अर्जुन ने कोशिश तो की, धनुष बाण लेकर के बैठ तो गए, पर मृत्यु ऐसा नहीं है कि आपके सामने कि, किसी का शरीर धर के आ जाए, किसी भी रूप में हो सकता है। अब जो अगला बालक पैदा हुआ वह भी मृत ही पैदा हुआ। अब अर्जुन ने प्रतिज्ञा ली थी कि यदि मैं रक्षा नहीं कर पाया तो मैं स्वयं आत्महत्या कर लूँगा, आत्मदाह कर लूँगा। कृष्ण जी ने अब सोचा कि नहीं, ये तो उचित नहीं है, अर्जुन को कारण भी समझाना है कि ऐसा क्यों हुआ है। तो उन्होंने कहा कि आप चिंता मत कीजिए, जो भी प्राणी मरते हैं वे भूमा पुरुष के पास पहुंचते हैं। भूमा पुरुष का तात्पर्य जिसको नारायण कहा है वही वास्तव में भूमा पुरुष है, क्योंकि जीवों की उत्पत्ति उनसे हुई है तो लय होने के पश्चात उन्हीं में जाना है। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, हम भूमा पुरुष के पास जाते हैं और उन बालकों को वापस लेके आते हैं। अब प्रसंग इस प्रकार से आया है कि कृष्ण जी अर्जुन को भूमा पुरुष के पास लेकर के जा रहे हैं। घोर अंधकार में, प्रकृति मंडल के घोर अंधकार में प्रवेश किया, उसको उन्होंने सुदर्शन चक्र से प्रकाश किया। सुदर्शन चक्र से अंधकार काटते हुए, अंधकार को चीरते हुए वे पहुंचे तो वहां उन्होंने देखा चौरासी लाख योजन का एक महल है जिसको यहाँ मंदिर कहा गया है, और वो पूरा एक हीरे का बना हुआ है। तो जब ये प्रसंग सुना तो श्री जी ने पूछा कि ये हीरे का महल किसका स्थान है? तो व्यास जी ने जवाब दिया कि ये तो अक्षर का स्थान है, शास्त्रों में ऐसा लिखा है कि यह स्थान अक्षर का है। अब श्री जी अत्यंत विनम्रता के साथ में पूछते हैं कि आप बताइए कि वो स्थान कहाँ पर है? ये चौदह लोकों के ऊपर है अथवा नीचे है? चौदह लोकों के अंदर ही आता है कि इससे अलग बाहर आता है? आप मुझे समझाइए, क्योंकि भागवत में ही आपने कहा पांच तत्व और तीन गुण सहित मूल प्रकृति तक का तो महाप्रलय में नाश हो जाता है। जब नाश हो जाता है तो आप बताइए कि अक्षर की, अक्षर का जो स्थान है वो कहाँ रहता है? और आप बिल्कुल भी हमसे अंतर करके कोई भी बात मत छिपाना। तब व्यास जी कहते हैं कि नहीं नहीं, ये तो नारायण की जगह है और ये क्षीर सागर में ऐसा आया है। अब कभी वो नारायण के लिए कह रहे हैं, कभी कह रहे हैं कि ये तो अक्षर की जगह है। तो श्री जी ने कहा कि यदि क्षीर सागर में भी है तब भी उसको अखंड तो नहीं कहा जा सकता, क्योंकि क्षीर सागर चौदह लोकों के अंदर ही आता है, पाताल में ही आता है, उसका तो नाश हो जाएगा। तब श्री जी ये कहा, ये तो कहा मिने इंड, ये महाप्रलय में ना रहे, उड़े त्रिगुण समेत ब्रह्मांड। कि ये तो, ये ब्रह्मांड तो त्रिगुण के समेत नष्ट होने वाला है, समाप्त होने वाला है। श्री जी कहते हैं बार बार कि फेर फेर विनती करें, हमसो ना करो अंतर, हमें तुम बिना कौन समझा वही दिखावे पटंतर। कहते हैं कि आप तो इतने बड़े ज्ञानी हैं। अब यहाँ से श्री जी ने व्यंग्य करना, ताना मारना शुरू किया कि आप तो इतने बड़े ज्ञानी हैं, आपके अतिरिक्त हमें दूसरा कौन समझा सकता है। आप हमसे किसी भी प्रकार का अंतर मत रखिए, किसी भी प्रकार का फर्क मत रखिए, इस विषय को मत छिपाइए। अब व्यास जी, क्योंकि उत्तर आ नहीं रहा है तब क्या करेंगे, झुक करके उन्होंने कहा विनम्र होकर के कि आप मुझसे ऐसा क्यों कह रहे हैं, जब शास्त्रों में आचार्यों ने ही ऐसा लिखा है तो मैं भला इसमें क्या कर सकता हूँ। और इतने में जिन आचार्यों ने ग्रंथ लिखा, भागवत आदि की रचना की, उनको कटु वचन कहने लगे, उनको भला बुरा कहने लगे कि इन्होंने ही ऐसा लिखा है, इनकी ही गलती है। अब इतने में कानजी भाई को और कुछ सूझा, उन्होंने क्या कहा, कहते हैं तब कानजी कह्या कछु अक्षरातीत की पूछो बात। कह रहे श्री जी आप अक्षर अक्षर का तो पूछ रहे, इनको थोड़ा अक्षरातीत का भी पूछ लीजिए, ऐसे हाथ लगा करके। श्री जी को जोश आया, उन्होंने ऐसे हाथ झटका दे करके कहा कि ये तो थका अक्षर में सुध नहीं अक्षर, अक्षरातीत की तिनको एक क्या देवे उत्तर। ये तो अक्षर में ही थक चुका है, अक्षर की ही इसे पहचान नहीं है, फिर अक्षर और अक्षरातीत की भलाई ये क्या उत्तर दे सकता है। वास्तविकता क्या है कि यह जो हीरे का मंदिर बताया जा रहा है भागवत के अंदर, इसमें मूल रूप से वर्णन तो मोह सागर का ही है। अक्षर के मन का जो सांकल्पिक स्वरूप है, जब स्वयं को नारायण के रूप में पाते हैं, स्वयं को मोह सागर के रूप में प्रतिबिंबित पाते हैं, तो वास्तव में वही क्षर है अथवा वही नारायण है। तो वह अव्याकृत का प्रतिबिंब है। जो प्रणव है अथवा सुमंगला पुरुष है, उसका वह प्रतिबिंब है। अब प्रतिबिंब को बताने से क्या पता चलता है कि इसका कहीं ना कहीं बिंब भी होगा।
अर्थात भागवत में अक्षर के मन का प्रतिबिंब की तरफ संकेत करके केवल ये बताने का प्रयास किया है कि यह प्रतिबिंब है तो इसका बिंब कहीं अखंड में है। तो ऐसे क्या हो गया, खिचड़ी बन गई। न ये पूरी तरह से क्षर का वर्णन कर पाए, न अक्षर का वर्णन कर पाए। और तारतम्य ज्ञान न होने से व्यास जी क्या, हरिजी व्यास ही नहीं अपितु जिन्होंने भागवत लिखी है वह भी नहीं बता पाएंगे कि ये ठौर कौन सी है, ये स्थान कौन सी है। केवल तारतम्य ज्ञान से ये पता चलता है कि भागवत में जो वर्णन किया है वह नारायण का स्थान है, जो कि अव्याकृत का अक्षर के मन का प्रतिबिंब है। केवल उस बिंब के विषय में बताने के लिए, अखंड के विषय में संकेत करने के लिए इस कथानक का वर्णन किया गया है। अब कहते हैं कि जब श्री जी ने इस तरह से जोश में कही तो व्यास जी की सुध बुध चली गई। श्री जी ने कहा कि सुनो व्यास जी, मैं जो आपके पास आया हूं उसके पीछे कारण ये है कि आपने अंतिम समय में मुख्य रूप से दो दो बातें की थी। पहली बात कि मैं नहीं इन इंड का, मेरा क्यों कल्पाओ मन, मैं इस संसार का नहीं हूं, तो ये दान पुण्य करके यमपुरी का साधन करके मुझे दुखी क्यों कर रहे हो। और दूसरा कारण ये था कि आप में ज्ञान का अहंकार था और आपने ये कहा था कि जिसको मैंने हाँ कहा उसे ना कहने वाला और जिसको मैंने ना कहा उसे हाँ कहने वाला अब तक कोई नहीं हुआ है। और परमात्मा की जिस पर कृपा होती है परमात्मा उसके अहंकार को समाप्त कर देते हैं। कहते हैं हमको पठाए हक ने तुमको राखें तिन, जिन पर मेहर भगवान की गुमान भान करे रोशन। देखिए ये जो ज्ञान का अहंकार होता है ना, अहंकार तो बहुत तरह के होते हैं। आगे भी प्रसंग आएगा चिंतामणि जी के यहाँ। किसी को धन का अहंकार हो सकता है, किसी को रूप का अहंकार हो सकता है, किसी को बल का, किसी को अपनी कला का, किसी को अपने पद का, प्रतिष्ठा का, सत्ता का, और किसी को ज्ञान का अहंकार। इन सभी प्रकार की बुजुर्गियों में, सभी प्रकार के प्रतिष्ठाओं में, अहंकार में ज्ञान का अहंकार सर्वाधिक हानिकारक है। कैसे?
जिसको बल का अहम होगा उसे ज्ञानी व्यक्ति समझा सकता है कि हर शेर को सवा शेर मिलता है, बल का अहंकार नहीं करना चाहिए। यह बल कब तक रहेगा? जब तक शरीर स्वस्थ है, ठीक है। जिसको रूप का अहंकार होगा उसको भी ज्ञानी समझा सकता है कि यह रूप तो, यह जो शरीर का सौंदर्य है यह तो मलमूत्र के कारण है, इस शरीर के प्रत्येक रोम रोम में से गंदगी निकलती है तो किस बात का अहंकार है, वो भी समझा सकता है। जिसको किसी प्रकार की कला का अहंकार होगा उसको भी ज्ञानी व्यक्ति समझा सकता है, लेकिन जिसको ज्ञान का ही अहंकार है उसे कौन समझाए, क्योंकि उसके पास ज्ञान पहले से ही है। राम और रावण में इतना ही फर्क है, युधिष्ठिर और दुर्योधन में इतना ही फर्क है। राम और रावण में क्या फर्क है? किसी ने क्या खूब लिखा है कि रावण को ज्ञान का अहंकार था और राम को अहंकार का ज्ञान था। केवल दो शब्द इधर उधर है, एक है ज्ञान का अहंकार और एक है अहंकार का ज्ञान। युधिष्ठिर और दुर्योधन में भी इतना ही फर्क है। दुर्योधन कम ज्ञानी नहीं है, लेकिन वो क्या कहता है? जानामि धर्मम न च मे प्रवृत्ति, जानामि अधर्मम न च मे निवृत्ति। मैं धर्म को जानता हूं पर उसमें मेरी प्रवृत्ति नहीं है, और अधर्म को भी जानता हूं पर उसे मैं छोड़ नहीं पाता। ये ज्ञान के अहंकार के कारण है। श्री जी कहते हैं कि जिसके ऊपर परमात्मा की कृपा होती है तो परमात्मा उसके अहंकार को सर्वप्रथम समाप्त कर लेते हैं। तब अब क्योंकि अहंकार समाप्त हो चुका है तो उन्होंने कहा, हे भक्त, हे भक्तराज, अभी पूर्ण पहचान नहीं हुई है, केवल अहंकार समाप्त हुआ है। तो एक भक्त के रूप में, एक भक्तराज के रूप में कह रहे हैं कि मुझे ऐसा लगता है कि मैंने जो कहा वह भी मेरे लिए तो लाभदायक ही हुआ, क्योंकि यदि कदाचित मैंने ऐसा नहीं कहा होता तो आप मुझ तक नहीं पहुंचते। तो कहीं ना कहीं कारज कारण मेरा लाभ होना था, इसीलिए मेरे मुख से ऐसा निकल गया। और जहाँ तक बात है ज्ञान की, तो मैं ये स्वीकार करता हूँ कि जैसे एक गुलर का वृक्ष होता है, गुलर तो आप लोग समझते ही होंगे, आपको गुलर अगर आपने कभी देखा नहीं है, समझ ना हो, तो हमारा जो ज्ञानपीठ में जो पंडाल है ना, इधर से जाते समय लेफ्ट कॉर्नर में देखिए गुल-, गुलर का एक बहुत बड़ा पेड़ है। तो गुलर में फल लगते हैं, देखने में लगभग लगभग अंजीर जैसे ही दिखते हैं। तो उसमें ना जब थोड़ा सा पकना शुरू होते हैं तो अंदर कीड़े लग जाते हैं।
तो हरजी व्यास कह रहे हैं कि जैसे एक गुलर के फल में लगने वाले कीड़े को दूसरे फल के विषय में तो क्या उस फल के बाहर के विषय में ही पता नहीं होता है, उसके लिए तो वो फल ही पूरी दुनिया है। तो दूसरे फल में जितने कीड़े होंगे उनके विषय में कोई पता ही नहीं। तो मैं भी उस गुलर के अंदर के कीड़े के समान हूँ कि जिसमें अनेक जीव होते हैं पर अपने से बाहर का अस्तित्व नहीं जानते हैं। पहले तो मैंने बहुत सारे पंडितों को हराया है ज्ञान में, लेकिन कभी हारा नहीं, और आज मैं अपने सारे हथियार जो ज्ञान के हैं वो आपके आगे डाल रहा हूँ और अपना आत्मसमर्पण कर रहा हूँ। ये निश्चित है कि आपको परमात्मा ने मेरे कल्याण के लिए भेजा है। अब आप मुझे वह रास्ता दिखाइए जिस पर चलकर मैं अपना कल्याण कर सकता हूँ। अब इसके बाद श्री जी ने उनको प्रबोधित किया। जितना उनका संबंध था, जेता अंकुर इनका तहां लो भई सोहबत। बीतक में जहां भी इस प्रकार की चौपाई आएगी ना, जेता अंकुर इनका इस तरह की या अंकुर माफक फल लेना, तो हम लगभग लगभग प्रत्येक स्थान पर यह समझ सकते हैं कि जिनके विषय में ऐसा कहा जा रहा है उनमें ईश्वरीय सृष्टि की वासना थी। क्योंकि हरिजी व्यास ने जो कहा कि मैं इस इंड का नहीं हूँ, जीव सृष्टि तो वो है नहीं, और जिस तरह की उन्होंने पहचान की है वह पहचान ब्रह्म सृष्टियों वाले नहीं थी। तो इसलिए श्री लालदास जी कहते हैं, जेता अंकुर इनका तहाँ लो भई सोहबत, फेर तीन से जुदे पड़े आए नौतनपुरी तित। अब वहां से अलग होकर के उस समय श्री जी को अंतः प्रेरणा हुई कि सुंदर साथ के ऊपर कोई मायावी कष्ट आने वाला है। जिस कुतुब खान का प्रसंग हमने सुना था कल के चर्चा में, जिससे समझौता करने के लिए जामनगर के वजीर गए हुए थे कि हमें कर चुकाने के लिए कुछ समय की अवधि दी जाए, वो अवधि पूरी हो चुकी थी लेकिन कर नहीं चुका पाए थे, तो वह गुजरात पर आक्रमण करने के लिए जा रहा होता है। श्री जी को इस बात का पता चलता है तो सुंदर साथ के ऊपर कष्ट ना आए, इस बात का ध्यान रखने के लिए श्री जी वहाँ से जूनागढ़ से नौतनपुरी जाते हैं, बिहारी जी से बात करते हैं और बात करके अब 1720 में जामनगर की दीवानगिरी अर्थात सचिव का काम ले लेते हैं और लेकर के जो जिम्मेदारी थी कर चुकाने की वो सारा अपने ऊपर लेते हैं और कहते हैं कि हमें बस कुछ समय की मोहलत दी जाए और यदि हम नाकाम रहे तो आप मुझे फांसी पर चढ़ा देना।
अब माया की ये परीक्षा है, इंद्रावती जी की परीक्षा माया के द्वारा। जो निश्चित समय था, नियत समय पर कर नहीं चुका पाए, तो क्या हुआ, श्री जी साहेब को कारागार में डाल दिया गया। फांसी का दिन निश्चित किया कि इस दिन मिहिर राज को फांसी होगी। अब कांजी भाई जो अब तक हर सेवा में आगे रहे हैं, वे गए और तेज कुंवर जी के वस्त्र पहन करके मिहिर राज जी से मिलने के बहाने से कि मुझे पति से मिलना है, क्योंकि कैद में भी कोई होता है तो घर वालों को मिलने दिया जाता है। अब गए, बात करने लगे। कांजी भाई ने पूरी तरह से श्री जी को मनाने का प्रयास किया कि आप यहाँ से चले जाइए, तेज कुंवर जी के वस्त्र धारण करके बाईजूराज जी के, मैं आपके जगह पर रह लूँगा। कहते हैं कि यदि मुझे कुछ हो भी जाता है, वैसे तो राज जी कुछ होने नहीं देंगे, पर यदि कुछ हो भी जाता है तो एक श्री जी साहेब हजारों कांजी भाई को तैयार कर सकते हैं, पर हजारों कांजी भाई मिलकर के भी आप जैसा किसी को भी तैयार नहीं कर सकते, इसलिए ये सेवा का मौका मुझे दीजिए। अब माने ही नहीं, जबरदस्ती जिद करके उन्होंने श्री जी को वहाँ से बाहर निकाला। उनकी जिद के आगे श्री जी साहेब को भी बाहर निकलना पड़ा। तेज कुंवर जी के वस्त्र पहन करके वो वहाँ से निकले। उधर जिस दिन फांसी का तय हुआ था उस दिन तक कांजी भाई की दाढ़ी बहुत बड़ी हुई थी। वे लोग जो सैनिक थे, जिस दिन निश्चित हुआ था फांसी देने के लिए, उनको निकालने के लिए जा रहे होते हैं, तो अब राज्य का जो जोश है जिब्रिल, उनके अंदर प्रवेश करके इस तरह से कयामत की विषय में बात करने लगता है कि जो तुम लोग जिस तरह से दूसरों के ऊपर जुल्म कर रहे हो, तो कयामत के समय में जो आखिर आखिरत के समय में खुदा काजी बन के कजा कर रहा होगा, सबका न्याय कर रहा होगा, न्यायाधीश बनकर, तो उस समय तुम्हें हिसाब देना पड़ेगा। अब उन सैनिकों ने सोचा कि ये तो कोई पहुंचा हुआ सूफी फकीर लगता है, कहीं हम किसी गलत व्यक्ति को तो पकड़ करके ले नहीं आए। तो इस धोखे में उन्हें कांजी भाई को भी छोड़ देना पड़ता है। इस तरह श्री जी वहाँ से निकल करके वापस जामनगर जाते हैं और वहाँ जा कर के सारा कार्यभार फिर छोड़ करके अब दीप बंदर पहुँचते हैं। कहते हैं, आए दीप गुजरात से श्री राज भय फारक, माया पूरी दिखाए के नजर करी तरफ हक। ये जो चौपाई है ना, माया पूरी दिखाए के नजर करी तरफ हक, बहुत महत्वपूर्ण है। वाणी में पहले ही प्रकरण में एक चौपाई आती है कि मैं तृणजुद्ध कीधा फरी फरी, पछे गत मत मारी हरी, लई वश पोताने करी। ये माया बहुत ही बलशालिनी है और ऐसी बलशालिनी है कि इसके साथ मैंने भी तीन युद्ध किए। सदगुरु महाराज ने प्रणाम स्वीकार नहीं किया, उसके बाद भी बुलाए जाने पर वो गए। जब फूलबाई जी का त्याग करने का अवसर आया तब भी उन्होंने त्याग किया। बिना किसी कसूर के, बिना किसी गुनाह के हफ्से के जेल में जाना पड़ा, वो भी स्वीकार किया उन्होंने। हर युद्ध वो जीतते गए, पर अंतिम में ये वाला जो युद्ध था, क्या कांजी भाई को जितना राज्य पर विश्वास था इतना इंद्रावती जी को नहीं होगा? पर राज्य कहीं न कहीं प्रत्येक ब्रह्म सृष्टि की हांसी कराने के लिए कोई ना कोई रास्ता जरूर निकाल लेते हैं। वो अपने ऊपर थोड़ी लेंगे। हर ब्रह्म सृष्टि की हांसी होनी है तो उन्होंने यहाँ रास्ता निकाला कि कहने का मौका मिल जाए कि जो कांजी भाई इतना विश्वास कर सकते हैं कि खुद फांसी पर चढ़ने के लिए भी तैयार हो जाते हैं और उनको इतना विश्वास है कि वो भी नहीं चढ़ाएंगे, राज्य चढ़ने नहीं देंगे, तो अब मिहिर राज जी तो जेल से बाहर निकल गए, तो कहने का मौका मिला ना कि इंद्रावती जी को तो इतना भी विश्वास नहीं था। जबकि यहाँ सवाल विश्वास का था ही नहीं, केवल राज्य ने हंसी कराने के लिए ऐसी लीला करवाई। अब ये कहा गया माया पूरी दिखाए के, पूरी माया दिखाई। इंद्रावती जी को चौथे युद्ध में हराया माया ने, और वहाँ से अब श्री जी पहुँचे हैं दीप बंदर। अगले प्रकरण में क्योंकि जागनी का प्रसंग चलना है, अब तक सामान्य रूप में जूनागढ़ में भी कुछ बहुत कुछ खास नहीं हुआ, एक हरिजी व्यास के साथ बातचीत हुई, लेकिन अब जागनी का असली दौरा है वो दीप बंदर से शुरू होता है। और जागनी किसकी होनी है मूल रूप से वाणी क्या कहती है, कहती हूं उम्मत को सुनसी सब संसार, मकसूद तिनका होएसी जो लेसी एह विचार। वैसे तो वाणी समस्त ब्रह्मांड में के लिए अवतरित हुई है, मुख्य रूप से इसके जो टारगेट ऑडियंस हैं, मतलब जिसके लिए वाणी अवतरित हुई, वो तो ब्रह्म सृष्टि है। लाभ इसका सबको मिलेगा। जैसे एक उदाहरण, सामान्य उदाहरण से समझना हो तो जैसे किसी भी स्थान में चुनाव होता है, चुनाव होने पे नेता अलग-अलग पार्टी के होते हैं, एक ही पार्टी के व्यक्ति को तो वोट नहीं दिया जाता है। जनता अलग-अलग नेता को वोट देती है, लेकिन कोई एक नेता चुना जाता है। अब वह अपने गांव में विकास के विभिन्न प्रकार के कार्यक्रमों को आयोजित करता है, सड़क बनाया जाता है, विद्यालय बनाए जाते हैं और भी निर्माण के कार्य होते हैं। तो उस समय वह जो नेता है यदि अच्छा है तो वह ये सोची, यह थोड़ी सोचेगा कि इस तरफ के लोगों ने मेरे पक्ष में वोट दिया है तो मैं इन्हीं के लिए रास्ता बनाऊंगा, विपक्ष के लोगों के लिए रास्ता नहीं बनाऊंगा, ऐसा थोड़ी सोचेगा। इसी तरह से ये वाणी अवतरित हुई है, वैसे तो ब्रह्म सृष्टियों के लिए हुई है, पर इसका लाभ हर उस व्यक्ति को मिलेगा जो इसका चिंतन मनन मंथन करेगा। तो यहाँ अब अगले प्रकरण में इसी संदर्भ में तीन सृष्टियों का ब्यौरा बताया है, क्योंकि जागनी होनी है ना, तो तीन सृष्टि की पहचान बताने जा रहे हैं कि तीन सृष्टि कही वेद ने, तीनों कही फिरकान, और तीनों बानी साधों में तामे संयमों में पहचान। ये प्रसंग हर सुंदर साथ के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, विशेष रूप से बौद्धिक दृष्टिकोण से। हर सुंदर साथ का ये सवाल होता है कि जीव और आत्मा में क्या फर्क है, कैसे फर्क है, हम कैसे बताएं, क्योंकि दुनिया के लोग तो जीव और आत्मा को एक ही कहते हैं, जीवात्मा जीवात्मा कहकर वर्णित करते हैं। तो हमें किसी को समझाना हो ब्रह्म सृष्टि, ईश्वरीय सृष्टि, जीव सृष्टि के विषय में, या जीव और आत्मा अलग है उस विषय में, तो कैसे समझाएं, उसका समाधान आगे बताया जाएगा, आप सब ध्यान से सुने। चौपाई कह रही है, तीन सृष्टि कही वेद ने, तीनों कही फिरकान, और तीनों बानी साधों में तामे संयों में पहचान। हिंदू धर्म ग्रंथों में तीन सृष्टि की बात की है, जीव, ईश्वरी और ब्रह्म सृष्टि। इसी तरह से कतेब परंपरा में कुरान में भी तीन सृष्टि का वर्णन है, तीन प्रकार की पैदाइश का, तीन सृष्टि का, आम, खास और खासुल खास। साधुओं की वाणी में भी तीन सृष्टि का वर्णन है। कहीं कहीं पर किसी किसी संत वाणी में बगुला, हंस और परमहंस कहा है, तो किसी किसी संत वाणी में जीव, हंस और परमहंस कहा है।
शाब्दिक अर्थ के हिसाब से, प्रसंग परिस्थिति के हिसाब से ये जो तीन अलग-अलग जो प्रकार हैं हिंदू धर्म ग्रंथों में, संतवाणी में और कुरान में, तो ये प्रसंग भले ही अलग-अलग हो पर इतना तो पक्का है कि सृष्टि तीन प्रकार की है। तो पहले हिंदू धर्म ग्रंथों के आधार पर समझते हैं कि किसके लिए क्या शब्द का प्रयोग क्यों किया है। देखिए, मूल से पकड़ेंगे तो बात समझ में भी आएगी और समझाने में भी आसानी होगी। परमात्मा सच्चिदानंद स्वरूप है, सत, चित और आनंद। हम लीला रूप में उनको चिदघन स्वरूप के रूप में राज्य कहते हैं, सत अंग के स्वरूप के रूप में उन्हें अक्षर कहते हैं और आनंद घन स्वरूप के रूप में श्यामा जी सहित ब्रह्म सृष्टियां। ठीक है, तो जो सच्चिदानंद स्वरूप परब्रह्म है उसके सत का जो अंग है उसे कहते हैं अक्षर। सत अंग को क्या कहते हैं? अक्षर। चिदघन स्वरूप राज्य स्वयं ही है और आनंद स्वरूप श्यामा जी सहित ब्रह्म सृष्टियां। तो अब हमने एक को पकड़ा चेतन राज्य, जो कि अक्षरातीत हैं, उनका सत अंग है अक्षर और अक्षर के मन का सांकल्पिक प्रतिबिंब स्वरूप है नारायण। ये हुए तीन पुरुष। ठीक है, इधर से ऊपर की तरफ जाएं तो क्षर, अक्षर और अक्षरातीत, ऊपर से नीचे आना हो तो अक्षरातीत, उनका सत अंग अक्षर और उनके मन का सांकल्पिक स्वरूप है क्षर ब्रह्म अथवा नारायण अथवा आदि नारायण अथवा महाविष्णु। तो तीन पुरुष जैसे हैं, इसी तरह से तीन पुरुषों से जुड़ी हुई तीन सृष्टि है। अक्षरातीत जिनके आनंद अंग के विषय में हमने पहले ही सुना कि उनके आनंद अंग है श्यामा जी सहित ब्रह्म सृष्टियां, तो पहले सृष्टि वो हो ही गई। दूसरी है अक्षर ब्रह्म ने खेल का अधिक आनंद लेने के लिए स्वयं को चौबीस हजार सुरताओं के रूप में बांटा, जो कि इस माया के ब्रह्मांड में खेल देखने के लिए आई है, तो वह हो गई ईश्वरीय सृष्टि। और जो आदि नारायण है उसके संकल्प से कि मैं एक, एक हूँ और बहुत हो जाऊं, एको अहम बहुश्याम, उस संकल्प से बनी हुई सृष्टि में जितने भी प्राणी हैं वे सभी हैं जीव सृष्टि। तो तीन सृष्टि हो गई, जीव, ईश्वरी और ब्रह्म सृष्टि। तो जो जीव सृष्टि है वो जीव है और जो ब्रह्म सृष्टि है उसको आत्मा कहा जाता है। रही बात संख्या की कि कितनी कितनी है, परमधाम अनंत है तो वहाँ अनंत ब्रह्म सृष्टियाँ हैं, परंतु यहाँ आप बताएंगे कि अनंत ब्रह्म सृष्टि आई है जो खुद शांत है, शांत नहीं है, शांत मतलब अंत सहित वाला। तो जिस ब्रह्मांड में हर चीज सीमित है उस सीमित ब्रह्मांड में अनंत ब्रह्म सृष्टियां नहीं आ सकती। तो उन अनंत ब्रह्म सृष्टियों की सुरताओं को बारह हजार रूपों में यहाँ पर लाया गया है खेल दिखाने के लिए। अन्यथा परमधाम में जैसे सामान्य उदाहरण से समझें तो बताया जाता है कि जो माणिक पहाड़ है वो बारह हजार भूम का है। प्रत्येक भूम में बारह बारह हजार हिंडोले हैं। प्रत्येक हिंडोले में, हिंडोला मतलब झूला, प्रत्येक झूला इतना बड़ा है कि एक ही झूले में बारह हजार ब्रह्म सृष्टियां युगल स्वरूप सहित विराजमान होकर के झूल सकती हैं। तो सोचिए कि क्या एक ही झूले में सब बैठते हैं और बाकी सारे झूले खाली हैं, ऐसा थोड़ी है। अनंत ब्रह्म सृष्टियां हैं, लेकिन वाणी कहती है बेशुमार ल्याए सुमार में। तो इसी तरह से ईश्वर सृष्टि जो कहा गया है, अक्षर ने स्वयं को चौबीस हजार सुरताओं में बांटा तो उन्हें ईश्वरीय सृष्टि कहा गया। और नारायण ने जो संकल्प किया, अब नारायण की जो संख्या है वो कितनी है? वैसे तो सीमित है पर हमारी बुद्धि में नहीं आ सकती। इसलिए नहीं आ सकती क्योंकि केवल मनुष्य मात्र की ही जनसंख्या अभी आठ अरब की है। ऐसी ऐसी चौरासी लाख योनियां हैं। हर योनियों में प्राणियों की संख्या कितनी है हमें कोई भी अता पता ही नहीं है। इसीलिए सीमित होते हुए भी हमारी बुद्धि में यह नहीं आ पाती है। तो हिंदू धर्म ग्रंथ के आधार पर यह तीन सृष्टि हो गई। गीता में तीन पुरुषों की जिस तरह से विवेचना की गई है, द्वाविमौ पुरुषौ लोके क्षरः अक्षर एव च क्षरः सर्वाणि भूतानि कूटस्थो अक्षर उच्यते। उत्तमः पुरुषः तु अन्य परमात्मा इति उदाहरित यो लोकत्रयमाविश्य विहर्तव्य ईश्वर। इस प्रकार तीन पुरुष हो गए, क्षर, अक्षर और उत्तम पुरुष अथवा अक्षरातीत, और तीन पुरुषों की तीन सृष्टियां। इसी तरह से कते परंपरा में उनको आम, खास और खासल खास कहा है। आम का मतलब सामान्य, जीव सृष्टियों को सामान्य कहा गया है। ईश्वरीय सृष्टि के लिए प्रयोग हुआ है खास अर्थात विशेष, और ब्रह्म सृष्टि के लिए प्रयोग हुआ है खासुल खास, मतलब विशेष से भी जो विशेषतम है वह है ब्रह्म सृष्टियां। और संतों की वाणी में जो बात की गई है जीव हंस और परमहंस अथवा बगुला हंस और परमहंस की, तो यह अध्यात्म की अवस्था को लेकर के बात हुई है।
ये तीन अवस्थाएं हैं जीव, हंस और परमहंस की। जैसे योगावशिष्ट नामक एक ग्रंथ है, उसमें चित्त की सात भूमिकाओं का, सात अवस्थाओं का वर्णन किया है। वाणी ने भी इस विषय को इस तरह से बताया कि भूमिका सात कही वशिष्ठे, तामे पांचवी कैवल्य विदेही, केवल विदेही, छठी को शब्द न पहुंचही तो सातवीं दृढ़ क्यों होई। योग की सात भूमिकाएं हैं, जिसमें से जो पांचवी भूमिका है वह है विदेही। प्रत्येक जीव, जिसको हम जीव सृष्टि कहते हैं ना, प्रत्येक जीव उस अवस्था को, कैवल्य अवस्था को प्राप्त कर सकता है, विदेही अवस्था को प्राप्त कर सकता है, पर उसके लिए साधना की आवश्यकता पड़ती है। जो शरीर भाव से ऊपर उठ जाए वह विदेही अवस्था है, ठीक है। उसके बाद जो छठी अवस्था है वह है हंस अवस्था। हंस अवस्था में जैसे हंस क्या करता है, हंस में एक खासियत है कि वह दूध और पानी को अलग-अलग कर सकता है। उसके कहा जाता है कि उसके चोंच में ना अंदर की तरफ कोई ऐसा रसायन होता है कि जैसे ही वो चोंच डालता है, दूध में अगर पानी मिला वो फट जाता है, और जैसे पनीर बना, बनाते हैं ना उसी तरह से पानी पानी अलग हो जाता है, और जो उसका वास्तविक पदार्थ है, जो ठोस है, वह हंस उसको खा लेता है। इसी तरह से जो हंस की अवस्था में पहुंचे होते हैं वह माया और ब्रह्म को अलग-अलग करके जान सकते हैं, पहचान सकते हैं, बुद्धि से नहीं, स्वरूप से, अवस्था से। बुद्धि से तो हमें भी पता है कि माया अलग है, ब्रह्म अलग है, पर हमारी व्यवहारिकता में मा-, माया का ही व्यवहार हम करते हैं ना, पर वो अवस्था उनकी बन चुकी है। और जो परमहंस अवस्था है, परमहंस अवस्था में जो भी पहुंचे हैं वह ब्रह्म में एकाकार हो जाते हैं, हो सकते हैं। तो ब्रह्म सृष्टियां ही एकमात्र ऐसी हैं जो परमहंस अवस्था तक पहुंच जाती हैं। इस संसार में भी बहुत सारे लोगों के नाम के साथ परमहंस शब्द जुड़ा है ब्रह्म सृष्टि के अतिरिक्त भी, परंतु वास्तविकता यह है कि वह कैवल्य अवस्था तक पहुंचे होते हैं। परमहंस अवस्था तक कोई नहीं पहुंच पाता, केवल ब्रह्म सृष्टियां ही पहुंच सकती हैं। तो ये तीन प्रकार की सृष्टियों की बात की है और कहते हैं कि ये तीनों के जुदे जुदे मुकाम, आम खास खासल खास, कहीं बीच निजधाम। जो खासल खास है उनका स्थान निजधाम है, जो खास अर्थात ईश्वर सृष्टि है उनका निजधाम है अक्षर, और जो जीव सृष्टि है उनका निजधाम कौन सा है? नारायण तक उनकी पहुंच है। तो यह माया ही उनके हिसाब से तो निजधाम है। और कहते हैं श्रेष्ठ ब्रह्म की साथ है, जाए मोहम्मद दिया पैगाम, ल्याए कुंजी इसारू अल्लाह, दई सो हाथ इमाम। कते परंपरा में भी ये बात बताई गई है कि जो खासुल खास मोमिन है अथवा जो ब्रह्म सृष्टि हैं उनके लिए ही मोहम्मद साहब पैगाम लेकर के आए थे और उसको खोलने की चाबी कौन लाई? श्यामा जी, तारतम वाणी के रूप में, तारतम ज्ञान के रूप में, और उसको जाहिर किया तारतम वाणी रूपी चाबी ला करके उन्होंने इमाम के हाथ में, अर्थात इमाम मोहम्मद मेहदी जो कि प्राणनाथ जी हैं, उनके हाथ में दिया। और उनके द्वारा, इमाम का शाब्दिक अर्थ होता है धर्मगुरु, आखिरुल इमाम का मतलब है आखिरी धर्मगुरु, उनके बाद ऐसा कोई हो ही नहीं सकता। वाणी क्या कहती है? कोई दूजा मर्द न कहा वही, एक मेहंदी पाक पूरन। तो वही हैं जो कुरान के भी रहस्य को खोलने वाले हैं और वही हैं जो विजय अभिनंद बुद्ध निष्कलंक स्वरूप के रूप में जाहिर होने वाले हैं और हर प्रकार के कलंक को मेट करके निष्कलंक रूप में प्रकट होने वाले हैं। इस प्रकार की जो साक्षियाँ हैं वह हिंदू पक्ष में भी लिखी हुई थी और इस्लाम पक्ष में कते परंपरा में भी लिखी हुई थी। अब कहते हैं कि एही साइत हजूर की तहाँ बेर नहीं लगार, चार घड़ी दिन पिछला ए जाने परवरदिगार। कहते हैं जो ब्रह्म सृष्टियां हैं वे परमधाम में बैठकर खेल देख रही हैं, इस मायावी लीला को देख रही हैं। वहाँ बैठे बैठे इस तरह से देख रही हैं कि जानो यहाँ पर तो लगभग हम गिनते हैं तब भी 400 से ऊपर वर्ष व्यतीत हो चुके हैं, पर परम धाम में सोई घड़ी है, वहाँ एक पल भी इधर उधर नहीं हुआ है। जैसे यहाँ की गिनती के हिसाब से बताया जाता है कि शाम के साढ़े चार बजे का समय था वहाँ के लीला रूप में, तो वहाँ वही पल वही घड़ी है। महामती श्री लालदास जी कहते हैं कि महामती कहे ए मोमिनो, ए बेवरा तीनों का कहा तुम, कहूँ आगे और मजल की, जो दिखाया खेल हुक्म। अब यहाँ तीन सृष्टियों का ब्यौरा मैंने वर्णित किया। अब आगे उन सब के मंजिल के विषय में कि उन सब की जागनी कैसे हुई उसके विषय में बताने जा रहे हैं। अब चूंकि ये दीप बंदर के प्रसंग को वर्णित करने जा रहे हैं, दीप बंदर कैसे पहुँचे? जाम राजा के वहाँ गए पहले, तो वहाँ से विदाई ली और विदा लेकर के पहुँचे अहमदाबाद से दीप बंदर। दीप बंदर में एक सुंदर साथ हैं, उनका नाम है जयराम भाई कंसारा। आज वर्तमान में दीव नाम का जो स्थान है, दमन और दीव के नाम से हम जानते हैं ना, उसे ही दीप बंदर कहा है।
बीतक में जो लोग पहली बार शायद सुन रहे हैं ऐसे प्रसंग को, तो जहाँ दीप बंदर, लाठी बंदर, कोक बंदर, ऐसे बंदर शब्द आएगा तो समझ लेना कि बंदरगाह की बात हो रही है। बंदरगाह मतलब तो समझते हैं ना, जहाँ जहाज रोका जाता है, सामान भरा जाता है, यात्रियों को भरा जाता है या उतारा जाता है। जैसे हवाई जहाज का विमान स्थल होता है, ऐसे ही पानी के जहाज का होता है बंदरगाह। तो श्री जी पहुंचे हैं दीप बंदर में, वहाँ थे जयराम भाई कंसारा। कंसारा इसीलिए कहा जाता है क्योंकि वह कांसे के बर्तन को बनाने का कार्य करते थे। अब वहाँ जब श्री जी पहुँचे, जयराम भाई कंसारा से मिले, बहुत ही प्रसन्न हुए। लौकिक नाते से, लौकिक संबंध से कि मैं भी देवचंद्र जी का ही शिष्य हूँ, ये भी देवचंद्र जी के शिष्य हैं, ऐसे उन्होंने श्री जी साहेब को मिहिर राज के रूप में ही स्वागत किया और कहा कि हमसो कहो हकीकत, इत पधारे कौन काज, आप किस कार्य से यहाँ पर पधारे हैं, आप हमें बताइए। श्री जी ने कहा कि मैं और किसी काम से नहीं आया हूँ। मैं क्यों आया हूँ? हम आए तुम्हारे काज, हमको भेजा हक ने, हुक्म दिया श्रीराज। मुझे तो राज जी ने अपना हुक्म दे करके ब्रह्म सृष्टियों को जगाने के उद्देश्य से भेजा है और मैं इसी उद्देश्य के साथ यहाँ पर आया हूँ कि ढूंढ काढ़ो साथ को, माया करो खबर, याद करो निज धाम को, चलो राह इस्लाम पर। कि परम धाम की ब्रह्म सृष्टियों को माया से निकालना है, परम धाम की याद दिला करके उन्हें धर्म की राह पर चलाना है। और अब श्री जी की चर्चा होने लग गई जयराम भाई कंसारा के घर में। देवचंद्र जी की अंतर्धान लीला से लेकर के अब तक की सारी बात बताते हुए श्री जी ने अब खंडनी करना शुरू किया कि जयराम भाई, आपने अब तक सदगुरु महाराज से तारतम्य लेने के बाद कितने लोगों को जागृत करने का प्रयास किया, कितने लोगों को परम धाम का रास्ता दिखाया। आप तो देवचंद्र जी से तारतम्य लिए हो, उनके समय के साथ ही हो, तो आपके हृदय में ऐसा विचार क्यों नहीं आया कि दूसरे तक ये तारतम्य ज्ञान पहुंचाया जाए? कहते हैं तुमको ऐसा न चाहिए, कर बैठो एति अंधेर, कि अपने ही जीवन में, अपने ही आत्मा में इस प्रकार का अंधकार करके बैठना, अंधकार करके रहना आपको तो बिल्कुल भी नहीं चाहिए। क्या मायावी जीव में और आप में इतना भी फर्क नहीं है? देवचंद्र जी का अंतर्धान हुआ तब भी आप नहीं आए, एक चिट्ठी तक नहीं लिखी। बिहारी जी को हमने चाकला मंदिर में गादी पर बैठाया तब भी आप नहीं आए, न कोई खोज खबर ली। माया में तो आप ऐसे मिल गए हैं जैसे लगता है कि अनादिकाल से यहीं के हैं। कहते हैं मिल गए माया मिने जाने अनादि के इत, हम कबहू न जाएंगे श्री धाम लीला मोतीत। आप कार्य तो कैसा कर रहे हो?
कि हम परमधाम में जागृत होने वाले ही नहीं हैं, या परमधाम क्या है उसके विषय में कुछ अता पता ही नहीं है। आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। कहते हैं तीन सामे तुम न देखिया के खाविंद हमारा कित। आपने तो ये भी नहीं देखा कि हमारी आत्मा का प्रियतम कहाँ पर है। हम माया देखने आए हैं, खेलने अथवा खेल में भूलने नहीं आए हैं। आप ऐसा क्यों कर रहे हो? यो वचन खंडनी के श्री जी कहे बेसुमार, कई दृष्टांत दे के किया जीवता खबरदार। एक नहीं अनेक दृष्टांत से उन्होंने जयराम भाई कंसारा को समझाया है। कहते हैं एक दृष्टांत उन्होंने दिया कि कबलो कासा कूटेगा, कबलो हथौड़ा एहरन, कबलो घर में बैठेगा, आई सिर पर कयामत रोशन। कि जयराम भाई आप कब तक ये कांसा कूटने वाले हैं? अब यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि क्या ये जो खंडनी है जयराम भाई के लिए ही हुई है? क्योंकि अगर ऐसा हुआ होता तो बीतक लिखने की आवश्यकता ही नहीं पड़ती। जिनके लिए होनी थी सो तो जाग गए। हमने भी अपने अपने हिसाब से हथौड़ा अहरन किया ही हुआ है ना। उन्होंने कांसे का बर्तन का काम किया, हमने भी अपने अपने हिसाब से कोई ना कोई काम पकड़ा हुआ है। जैसे जयराम भाई थे, हम भी कोई कम तो नहीं है, उल्टा ज़्यादा ही है। ज़्यादा कैसे हैं मैं अभी प्रसंग के हिसाब से आगे बताऊंगा। कह रहे हैं कि अब तो कयामत आ चुकी है, अंतिम समय है, तो कब तक घर में बैठेंगे? ये जो चौदह लोक का संसार, यह तो मुर्दार है, नश्वर है, इन सब का तो नाश होने वाला है। और आप, कोई तो ये दावा नहीं करेगा हम में से कि आप ईश्वर सृष्टि हैं अथवा जीव सृष्टि हैं। दावा सभी ब्रह्म सृष्टि का ही लेंगे। कहते हैं कछु शर्म न आई हक की, तुम कहावत गिरो खास। अपने आप को आप ब्रह्म सृष्टि कहते हो और आपको जरा भी शर्म नहीं आई। ये जो नश्वर संसार है इसमें बहुत दिन तक गुजरान किया है। अब आप खुद ही चिंतन करो, खुद ही मनन करो कि कब तक जिंदा रहोगे, और जब तक जिंदा रहोगे क्या तब तक हथौड़ा अहरन ही करते रहोगे? और अगर ऐसा करना है तो क्यों करना है ऐसा? ऐसा तो नहीं है कि किसी की तृप्ति हुई हो। उपनिषद क्या कहते हैं? न वित्तेन तर्पणयो मनुष्य। वित्त कहते हैं धन को। वित्त से कभी भी किसी की तृप्ति नहीं हुई है। इसका मतलब ये नहीं है कि आप सभी लोग अपने अपने जॉब से रिजाइन दे दें, बिजनेस छोड़ दें। करना है, पर किस तरह से करना है? निष्काम कर्म। कुर्वन्नेवेह कर्माणि जीजी वेश सतम समा। निष्काम कर्म करते हुए सौ साल भी जिए इस प्रकार के कर्म करने हैं। अभी हमसे गलती ये होती है कि हम कोई भी कार्य कर रहे हैं तो ऐसा सोचते हैं कि हम अनादिकाल से यहीं के हैं और यहीं पर रह जाने वाले हैं। हम अपनी तृप्ति अलग-अलग चीज़ों में ढूंढते हैं, जो वास्तविक तृप्ति का साधन है उससे दूर ही रहते हैं। जैसा कि उपनिषदकार ने कहा, न वित्ते न तर्पणयो मनुष्या, ये वास्तविकता है। आज तक ऐसा कोई नहीं है जिसकी तृप्ति धन के द्वारा पूरी हुई हो। कहते हैं कि जो ज़रूरतें हैं वह तो फ़कीर की भी पूरी हो जाती है और ख्वाहिशें किसी बादशाह की भी पूरी नहीं होती है। कितना भी कमाया जाए कम ही पड़ेगा, इसलिए तृप्ति तो नहीं होनी है। कहते हैं कोई न अघाया इनमें चचोड़त ठौर मुर्दार, श्री धाम धनी सुख छोड़ के क्या हमेशा होगे ख्वार। ये बहुत हास्यास्पद विषय है, बस चिंतन करने की आवश्यकता है। एक बार चिंतन करेंगे, बात हमारे समझ में आ गई तो कल्याण है, अन्यथा अगले साल तो अभी तक सुनना ही है। तो वास्तविकता ये है कि जो प्रसंग बताया जा रहा है, कोई न अघाया इनमें चचोड़त ठौर मुर्दार, इसका भाव यह है कि जैसे एक कुत्ता होता है, वो सूखी हड्डी को चबाता है, हड्डी चबाते चबाते उसके मसूड़े में से खून निकलने लगता है। तो कुत्ता क्या सोचता है, हड्डी से रस निकल रहा है, वो खुश होता है। इंसान भी ऐसा ही करता है, तृप्ति नहीं होती है, पर क्या करता है, जैसे सामान्य मनुष्य दिन में छः से आठ घंटे का काम करता है, नियम पूर्वक यदि देखा जाए अध्यात्म के दृष्टिकोण से तो आठ घंटे कमाने के लिए, आठ घंटे में भोजन, आराम इत्यादि, बाकी के आठ घंटे को आप स्वाध्याय, चिंतन मनन, प्रवचन, सत्संग इत्यादि में लगा सकते हैं। पर क्योंकि तृष्णा कभी भी समाप्त नहीं होती है, तो तृष्णा के वशीभूत होकर मनुष्य क्या करता है, आठ के जगह पर अठारह अठारह घंटे भी काम कर लेता है। और वो जब काम करता है, अब थिंकिंग प्रोसेस जैसे उसका था ना, मसूड़े में से खून निकल रहा है पर हड्डी में से रस निकल रहा है, ऐसा सोचता है, वैसे ही मनुष्य भी क्या सोचता है, एक व्यक्ति है, उसने अठारह अठारह घंटे काम किया, लाखों रुपए उसने जमा किए, लेकिन इस चक्कर में शरीर का ध्यान नहीं रख पाया, क्योंकि कैसे रख पाएगा, अठारह घंटे वो काम कर रहा है तो छः घंटे में कैसे शरीर का ध्यान रख पाएगा। तो वो क्या होता है, जब तक जवानी है तब तक तो इंद्रियां फिर भी थोड़ी बलशालिनी होती हैं, साथ देती हैं, पर एक समय के बाद में उसको गंभीर बीमारियां हो जाती हैं। और जब गंभीर बीमारी होती है तो क्योंकि उसने पैसा कमा रखा है तो वो प्राइवेट हॉस्पिटल जाएगा, सरकारी में तो नहीं जाएगा, वो प्राइवेट हॉस्पिटल में जाएगा। वहाँ जा कर के एसी वाले कमरे में, हॉस्पिटल का है पर एसी वाला कमरा है, टीवी भी वहाँ पर लगा हुआ है, और उस पर लेटे हुए सोचता है कि अच्छा हुआ अगर मैंने इतना धन जमा नहीं किया होता तो मुझे ऐसे हॉस्पिटल में रहने का मौका नहीं मिलता। जबकि वास्तविकता ये है कि जो पैसा खर्च कर रहा है ना हॉस्पिटल में, उसी के चक्कर में वो हॉस्पिटल पहुंचा है। इतनी लालच नहीं होती तो शायद उस अवस्था तक वो पहुंचता ही नहीं। इसीलिए श्री जी कह रहे हैं, कोई न अघाया इनमें चचोड़त ठौर मुर्दार, किसी की भी तृप्ति नहीं होने वाली है। देखिए, तृप्ति वास्तव में कब होती है? एक तो जब हमारे अंदर संतोष का गुण आता है, और जब हमें संतोष कब आती है? जब हमारे अंदर थोड़ी सी भी सही पर आध्यात्मिकता होती है। जहाँ संतोष है वहाँ सुख है, और जहाँ असंतोष है वहाँ पर दुख ही दुख है। जहाँ लोभ है वहाँ दुख ही दुख है। आपसे एक सवाल पूछा जाए कि जैसे एक किसान है और जब खेत पे काम करने के लिए जाता है तो मोटी मोटी रोटियां बना करके लेके जाता है, नमक मिर्ची के प्याज के साथ में। खेत में काम करता है, तीन चार घंटे हल चलाता है, वहीं पर पानी बोतल में ले जा करके रखा हुआ है, वो मोटी मोटी रोटियां खा जाता है और वहीं पर मेढ़ को तकिया मान करके सो जाता है थोड़ी देर, फिर उठता है, थोड़ी देर काम करता है, वापस घर में आता है, दिन भर का थका हुआ है, शाम को भोजन करता है, मस्ती की नींद सो जाता है। और दूसरा है कि महीने के करोड़ों रुपए की उसकी आय है, पर दो रोटी से ज़्यादा वो खा नहीं पाता है, डायबिटीज़ की गोली साथ में लेना पड़ रहा है सो अलग, नींद नहीं आती है तो स्लीपिंग पिल्स लेना पड़ता है, और बात बात पर उसको चिंता सताए रहती है। तो दोनों के जीवन में से आप सुखी किसको मानोगे? एक साधन संपन्न होने के बावजूद भी दुखी है और एक साधन संपन्न न होने के बाद भी सुखी है। तो सुख इन बाह्य चीज़ों में नहीं है। जिसको ये बात समझ में आ जाए तो वह हर परिस्थिति में सुखी रहता है, आनंदित रहता है। और साथ में जब अध्यात्म भी है उसके जीवन में, फिर तो सोने में सुहागा है, संतोष भी है। जो खाली समय है, लोभ लालच तो बिल्कुल है ही नहीं, खाली समय में अपने आत्म कल्याण के विषय में भी सोच पाता है, उसके लिए कुछ कार्य भी कर पाता है, तो सोचे कि उससे अधिक आनंद तो और किसी में हो ही नहीं सकते।
वाणी कहती है, कई कोट राज वैकुंठ के न आवे इत के खिन समान। तो जिसे राज्य का आनंद मिल जाए तो सोचिए करोड़ों वैकुंठ के आनंद भी उसके सामने फीके हैं। अब आगे कह रहे हैं, ए इंद्रियन के स्वाद को लगा सब संसार। पूरी दुनिया इंद्रिय के स्वाद के चक्कर में ही लगी हुई है। पांच इंद्रियां हैं, इनके विषय भी पांच ही हैं, शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध, और पूरा संसार इसी के चक्कर में। पूरा संसार। किसी को जीवा का स्वाद बहुत प्रिय है, किसी को अलग अलग जगह पे घूमने का शौक है, आंखों का विषय अलग अलग इंद्रियों के वश में है। धर्मग्रंथ कहते हैं, कुरंग मातंग पतंग भृंग मीना हता पंचभिरेव पंच, एकः प्रमादी स कथम न हन्येत य सेवते पंचभिरेव पंच। पांच प्राणियों का उदाहरण दिया है इस श्लोक में कि जैसे हिरण है, हिरण को संगीत बहुत प्रिय होता है, तो उसको पकड़ने के लिए पहले शिकारी क्या करते थे, वनों में जाकर के वीणा इत्यादि का धुन तान छेड़ देते थे वीणा इत्यादि से, और हिरण उसको सुनने में एकाग्रचित्त होकर के आंख बंद करके सुनने लगते थे, तो शिकारी उसका शिकार कर लेते थे। हाथी का शिकार करने के लिए अलग अलग उपाय अपनाए जाते हैं। एक तो जो पालतू हथिनी होती है उसको लेके जाया जाता है, हाथी उसके साथ या उसको पाने के लिए उसके पास आता है, और जो शिकारी हैं हाथी को पकड़ने वाले वो उसको या तो जैसे गड्ढा खोदा होता है ऊपर ऊपर से कुछ पत्ते वत्ते बिछा करके ढका होता है, हाथी उसमें फंस जाता है। जिस हाथी को बाहर रहने पे सौ लोग मिलकर के भी वश में नहीं कर पाते, अपनी स्वयं की इंद्रिय के कारण वो ऐसे वश में हो गया कि गड्ढे में गिर गया। पतंगा है, उसको अंधकार बहुत प्रिय है उसकी आंखों को, तो जैसे ही कहीं पर उजाला हो रहा होता है वो उस उजाले को बुझाने के लिए उसके स्रोत में कूद पड़ता है, तो वो जल के मर जाता है आंखों के कारण। एक है भंवरा, भंवरे को सुगंधि प्रिय है, पराग लेने के लिए भिन्न भिन्न फूलों में जाता है। तो कई बार क्या होता है कि शाम के समय में जैसे फूल मुरझा रहे होते हैं, बंद हो रहे होते हैं, तो भंवरा लालच के कारण उसमें से उठता ही नहीं है, तो फूल के साथ में वो बंद हो जाता है। फिर अंदर बैठा हुआ भंवरा चिंतन कर रहा होता है, रात्रिर्गमिष्यति भविष्यति सुप्रभातम भानुरुदयिष्यति हसिष्यसि पंकजश्री। कहते रात बीत जाएगी, सुप्रभात होगा, सूर्य के दिखने पे ये जो कमल है वो खिलेगा, जैसे खिलेगा मैं बाहर निकल जाऊंगा। इतने में कोई जानवर आता है और उस फूल को तो घास के रूप में चर जाता है, वह भी उसके पेट में चला जाता है, मर जाता है। तो सुगंधी के वशीभूत होकर के, नासिका के वशीभूत होकर के भंवरा मारा जाता है। और मछली को मारने के लिए, मछली को पकड़ने के लिए लोग चारा फेंकते हैं, मछलियाँ खाने के लिए इकट्ठी होती है तो जाली में उसको फंसाया जाता है, या फिर वो हुक में कुछ चारा डाल करके आटे की गोलियाँ या फिर छोटी मछलियाँ या फिर केंचुए इत्यादि लगा करके मछलियों को फंसाया जाता है। ये पांच प्राणी ऐसे हैं जो एक एक इंद्रिय के वश में होकर के मरे, और मनुष्य पांचों इंद्रिय के वश में है। इसको अच्छा स्वाद चाहिए, अच्छी सुगंधी चाहिए, अच्छे दृश्य देखने चाहिए, अच्छा, अच्छी ध्वनि सुननी चाहिए, कोमल कोमल स्पर्श चाहिए। तो मनुष्य की गति क्या होगी, ये धर्मग्रंथ पूछ रहे हैं कि एक एक इंद्रिय के वश में होके ये जानवर तो मर रहे हैं और मनुष्य हर इंद्रिय के वश में है। तो श्री जी कहते हैं कि एह इंद्रियन के स्वाद को लगा सब संसार, ए मोह के जीव रहेंगे मोह में, तुमको तो चाहिए विचार। कि आपको तो कम से कम विचार करना चाहिए, ये तो माया के जीव हैं, आप तो नहीं हो ना। इस तरह से श्री जी ने अब प्रबोधित करना शुरू किया है। आगे किस तरह से अब खंडनी के और वचन है, ब्रज और रास के दृष्टांत के माध्यम से भी समझाया जाता है कि ब्रज में हमारा कैसा प्रेम था राज्य से, माया का सारा कार्य करते हुए टाइम मैनेजमेंट हमारा किस तरह का था ब्रज में। इस तरह की सारे घटनाक्रम है जिसको सुना करके जयराम भाई कंसारा की जागनी होती है। जागनी के बाद उनकी परीक्षा भी ली जाती है और परीक्षा के बाद किस तरह से दृढ़ विश्वास के साथ में वह खड़े होते हैं, उन सब की चर्चा सुनेंगे हम कल। अब समय पूरा होता है, चौपाई दोहराइए। एह इंद्रियन के स्वाद को लगा सब संसार, ए मोह के जीव रहेंगे मोह में, तुमको तो चाहिए विचार, तुमको तो चाहिए विचार। बोलो श्री प्राणनाथ।